नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Education portal में। आज हम एक भारतीय सेना की ओर से एक बहुत बड़ी भर्ती लेके आए हैं। ASC center की भर्ती है, जो कि टीओडी के चलते हुए सिविलियन डिफेंस की बड़ी भर्ती है, जिसमें टीओडी जैसा प्रस्ताव है वो लागू नहीं हुआ है और टीओडी के चलते ये बहुत अच्छी भर्ती रहने वाली है। ये भर्ती government of India ministry of defence के अंतर्गत आती है। हेडक्वार्टर सेंटर कमांडेंट की भर्ती ग्रुप सी रिक्वायरमेंट 2022 भर्ती का नाम है। सिविलियन डिफेंस की बड़ी भर्ती है, इसमें पद है वो चार सौ अट्ठावन यानी पद रहने वाले हैं, ग्रुप सी के पद है टोटली। इसके बाद हम भर्ती के बारे में डिटेल से बात करें तो इसकी इम्पोर्टेंट डेट है वो एप्लीकेशन स्टार्ट है, एक्सपेंडेड डेट बताई है 25 जून 2022 को स्टार्ट होके 21 दिन तक भरेंगे, यानी लास्ट डेट है वो एक्सपेंडेड 15 जुलाई रहने वाला है। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश्ड अभी हुआ नहीं है, जैसे भी होगा हम आपको जल्दी अवगत करवा देंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो किसी भी कास्ट के एप्लीकेशन फ़ीस है वो नहीं लगने वाली है, यानी सब कास्ट के लिए फॉर्म है वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। एज लिमिट क्राइटेरिया की हम बात करें तो फॉर सिविलियन मोटर ड्राइवर जो की जो पोस्ट है उसके लिए 18 से सत्तीस सत्ताईस साल की एज रहने वाली है और अदर आल पोस्ट के लिए 18 से 25 साल है वो एज रहने वाली है। Age relation as per rules है वो आपको एज रिलेशन मिलेगा, जो कि सिविलियन डिफेंस के अंतर्गत रूल्स लागू होते हैं, जैसे कि ओबीसी को तीन साल की छूट मिलती है, एससी एसटी को पाँच साल की छूट मिलती है, ईडब्ल्यूएस और जनरल को नहीं छूट मिलती है। इसके बाद में वैकेंसी की डिटेल से बात करें तो इसके टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो 458 रहने वाले हैं। ASC center साउथ में है वो पोस्ट का नाम और पोस्ट की डिटेल दी गई है, जैसे कि कुक की पोस्ट है उसमें जनरल का नहीं है, एससी का नहीं है, एसटी का छः है, ओबीसी का नौ है, ईडब्ल्यूएस का एक है। सिविलियन सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर की है वो जनरल के ग्यारह है, एससी का छः है, एसटी का तीन है, एस ओबीसी का नौ है और ईडब्ल्यूएस का चार है। इस प्रकार से पोस्ट की डिटेल दी गई है। अगर मैं एक एक पोस्ट के बारे में बात करूंगा तो वीडियो है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए अगर आपको डिटेल से देखना है तो वीडियो को प्रेस कर सकते हैं, या फिर मैं इसका नोटिफिकेशन है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। ASC center साउथ की पोस्ट है वो ऊपर कॉलम दिया गया है, इसमें जो साउथ का सेंटर का है वहाँ की पोस्ट है की डिटेल ऊपर है और ASC center नॉर्थ एरिया है वो नीचे पोस्ट दी गई है। इसके बाद हम एलिजिबिलिटी डिटेल की करें तो हम पोस्ट वाइज अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो डिमांड किया गया है, उसके अकॉर्डिंग होना ज़रूरी है और अलग अलग ट्रेड में भर्ती है वो होने वाली है। तो निम्नलिखित ट्रेड आप देख सकते हैं।
पोस्ट का नेम दिया हुआ है, कितनी पोस्ट है और उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। अगर सबसे बड़ी वैकेंसी की बात करें तो इसमें M T M T S चौकीदार की रहने वाली है। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैट्रिकुलेशन और equivalent from recognise board of India should be performance in trade work है। ये मैं बता देता हूँ, सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट आपको ये जानने की ज़रूरी है कि जिस ट्रेड का आप एग्ज़ाम दे रहे हो उस ट्रेड के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जब रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाइड कर लोगे तब आपका एक ट्रेड टेस्ट होगा। अगर ट्रेड टेस्ट में आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए तो आपको रिटन टेस्ट है वो क्वालिफाइड करने का कोई मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें ट्रेड टेस्ट है वो होगा। तो इसमें सबसे बड़ी है भर्ती है एमटीएस चौकीदार की रहने वाली है। और फिर उसके बाद में बात करें तो फायरमैन की है वो 59 पोस्ट है, जो कि काफ़ी अच्छी और बड़ी भर्ती निकल के आ रही है। 41 अम्यूनिशन डिपो के बाद में फायरमैन की है वो काफ़ी अच्छी और बड़ी भर्ती निकल के सामने आ रही है आर्मी की ओर से। फायरमैन की अब योग्यता की बात करें तो मैट्रिकुलेशन और equivalent from recognition board on India, यानी किसी भी मान्यता प्राप्त विश्व सॉरी विद्यालय से आप है वो दसवीं पास होना ज़रूरी है। Must be conversion with use the maintenance of all type fire extinguisher and hose fitting and fire applications in equipment, fire engine, trailer pump and branches must be, यानी जो फायर के इक्विपमेंट होता है उसका आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। मेंटेनेंस है और अप्लाइंसेस है, अप्लाई कैसे करते हैं उसका आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। Must be familiar with use a maintenance maintenance first aid and fire fighting appliances, trade and trailer fire. Must be know elementary principles of fire method employed in fire different types fire extinguisher. जो भी फायर एक्सटिंग्विशर है उसका नॉलेज होना चाहिए, कौन सी आग में कौन सा आप मीडिया अप्लाइड करते हैं वो आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। यानी सीधे तौर पे कहें तो आपके पास एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। अगर आपके पास दो से तीन साल का एक्सपीरियंस है फायरमैन का तो आप फॉर्म भरें, अन्यथा फॉर्म भरने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि अगर आप रिटन टेस्ट अगर क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप ट्रेड टेस्ट में है वो आगे जाके दिक्कत आने वाली है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आपको रिटन टेस्ट के साथ में ट्रेड टेस्ट की भी तैयारी ज़रूर करें। इसमें है उस बंदों को है वो अधिक फ़ायदा मिलेगा जो हाल में किसी जगह पे है एज ए फायरमैन में जॉब कर रहे हैं, उनको है वो अधिक बेनिफिट मिलने वाला है। फायर इंजन ड्राइवर यानी कि जो डीसीपीओ बोलते हैं ड्राइवर कम फायर ऑपरेटर, वही है फायर इंजन ड्राइवर होते हैं। इसके लिए पोस्ट है वो तेरह रहने वाला है। Matriculation equivalent form recognition board should be performance in trade work, आपको है वो ड्राइविंग टेस्ट भी इसमें होगा और अदर टेस्ट तो होने वाला ही है।
उसके बाद में आप सिविलियन कैटेगरी की जो अलग अलग पोस्ट हैं उसको आप देख सकते हैं। कुक की है, क्लीनर की है, सिविलियन मोटर ड्राइवर की भी काफ़ी अच्छी पोस्ट है, 153 है, जो कि इसमें भी ट्रेड टेस्ट होने वाला है। ASC centre south to ATC अलग अलग जोन की अलग अलग वैकेंसी है। अगर आपको जोन वाइज या सिटी वाइज वैकेंसी देखनी है तो हमारे वीडियो का आप प्रेस करके ज़रूर है वो देख सकते हैं। मैंने हर एक की बारीकी से डिटेल है वो डाल दी है, तो आप वीडियो को प्रेस करके ज़रूर है वो देख सकते हैं। पोस्ट वाइज, सिटी वाइज देख सकते हैं आप। इससे पहले मैं दोस्तों बता दूं कि हमारे चैनल पे आप अगर नए हैं तो हमारे चैनल को Education portal को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों वैकेंसी की है, ऑफलाइन वैकेंसी की अपडेट लाने में बहुत मेहनत लगती है और आपके लिए छोटी छोटी डिटेल है वो बड़े नोटिफिकेशन से है वो मैंने कलेक्ट करके छोटा नोटिफिकेशन शॉर्ट डिटेल में बनाता हूँ ताकि आपको है वो आराम से समझ में आ जाए। और पीडीएफ की क्वालिटी है वो मैंने काफ़ी मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी करी की है, और अगर और इम्प्रूवमेंट करना है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो पीडीएफ की क्वालिटी है उस पर कुछ सुधार कर देंगे, या फिर कुछ और जानकारी चाहिए तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको लगता है कि अप्लाई फॉर्म अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। इसके बाद में हम बात करें डॉक्यूमेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन और डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायरमेंट रहेंगे, तो आपको है एजुकेशन है क्वालिफिकेशन उसका डॉक्यूमेंट आपको लगाना है। डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ है जो कि आपका टेंथ का सर्टिफिकेट है वो आप प्रूफ है वो वैलिड प्रूफ रहता है डेट ऑफ बर्थ के लिए, तो वो आपको लगाना है। Two additional passport size photograph self attested, आपको हर डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड करना है और फॉर्म के चिपकाने के अलावा दो एडिशनल पासपोर्ट साइज़ का फोटो है वो साथ में भेजना है। एक्स सर्विसमैन प्रूफ सर्टिफिकेट, अगर आप एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी में आते हैं तो आपको डिस्चार्ज सर्टिफिकेट है वो अटैच करना है। कास्ट सर्टिफिकेट अटैच करना है। ओबीसी, एससी और एसटी वालों के है वो कास्ट सर्टिफिकेट है वो अटैच करना है। साथ में ईडब्ल्यूएस वालों की भी ज़रूर अटैच करना है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो भी आपको अटैच करना है। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है जो अटैच करना है। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है यानी कि जो एनओसी बोलते हैं वो भी आपको है वो अटैच करनी है। All document duly self attested, सभी डॉक्यूमेंट है वो उस पर अपना हस्ताक्षर होना अनिवार्य है। Application should be forward to this address, अगर आप ASC center साउथ के लिए भेज रहे हैं तो द तो इस एड्रेस पे आप फॉरवर्ड करेंगे, और अगर आप ASC center नॉर्थ के लिए भेज रहे हैं तो आप सेकेंड एड्रेस पे है वो एप्लीकेशन फॉरवर्ड करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट मैं बता दूं कि जो आपका मेन लिफाफा रहेगा, जिस जिसके सबसे ऊपर आप लिखेंगे application for the post of, जिस एप्लीकेशन में जिस पोस्ट के लिए आप एप्लीकेशन लगा रहे हैं उस पोस्ट का आप नाम ज़रूर लिखें। Application send registered and speed post ही भेजें ओनली, क्योंकि साधारण पोस्ट से आप भेजते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और जो कि आपका है वो कॉल लेटर वापस आने में दिक्कत हो जाता है या फिर नहीं भी आता है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करता हूँ कि आप रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट से ही भेजें। इसके बाद में आपका एग्जामिनेशन की बात करें तो सिलेबस है इसका पेपर भाग फर्स्ट में है रीजनिंग आएगा जो कि 25 नंबर का है, 25 ही क्वेश्चन रहने वाले। भाग सेकंड में है वो जीके रहेगा, 50 नंबर का है, 50 ही क्वेश्चन रहेगा। भाग थर्ड में है वो इंग्लिश रहेगा, 50 क्वेश्चन है, 50 नंबर का। भाग फोर्थ में है वो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यानी मैथ रहने वाली है जो कि 25 नंबर है, 25 क्वेश्चन है और टोटल टाइम ड्यूरेशन है वो आपको टू आवर्स मिलने वाला है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको थोड़ी बहुत अच्छी लगती है तो हमारे चैनल Education portal को है लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।